Hello everyone, welcome. Now we will study the topic xeroradiography. जैसा कि यहाँ पे लेक्चर that means subject की अगर अपन बात करें तो ये जो टॉपिक है अपना, ये एक कॉमन टॉपिक है। That means कि ये D R T first year में भी है और D R T second year में भी है। अगर इसके सिलेबस की बात की जाए अपनी, तो D R T first year के अंदर अपना एक सब्जेक्ट है general radiography, that means positioning. Positioning में अपना ये टॉपिक आता है ज़ीरोरेडियोग्राफी। इसके अलावा अगर अपन बात करें कि अपने सेकेंड ईयर की, तो सेकेंड ईयर के अंदर भी ज़ीरोरेडियोग्राफी की कई बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो इस वजह से अपन बात करते हैं कि अपना xeroradiography that means second year में भी आता है और फर्स्ट ईयर में भी आता है। तो कॉमनली हम इसको डिस्कस करेंगे। That means कि ये लेक्चर आपका D R T first year के स्टूडेंट्स के लिए भी है और D R T second year के स्टूडेंट्स के लिए भी है। तो अब अपन सबसे पहले यहाँ पे इस जो टॉपिक है, इसका जो नाम है ज़ीरोरेडियोग्राफी, इसके बारे में समझते हैं। अपनी जो नॉर्मल कन्वेंशनल रेडियोग्राफी होती है, ठीक है, जहाँ पे अपन क्या करते हैं, जो अपन ने डार्क रूम प्रोसीजर पढ़ा था, फोटोग्राफिक इफेक्ट होता है, लेटेंट इमेज बनती है, आपकी फिल्म के अंदर केमिकल प्रोसेसिंग कराते हो और उसको विजिबल इमेज में कन्वर्ट करते हो, वो आपकी रेडियोग्राफी होती है कन्वेंशनल रेडियोग्राफी। कन्वेंशनल रेडियोग्राफी और ज़ीरोरेडियोग्राफी में डिफरेंस क्या है, सबसे पहले अपन ये समझते हैं। वहाँ पे अपना क्या होता है कि अपन इमेज किस पे लेते हैं, एक्सरे फिल्म पे लेते हैं और वहाँ पे अपनी केमिकल प्रोसेसिंग होती है। बट ज़ीरोरेडियोग्राफी में ऐसा नहीं होता है। ज़ीरोरेडियोग्राफी के अंदर that means एक प्लास्टिक पेपर के ऊपर इमेज ली जाती है, ठीक है, और यहाँ पे कोई भी प्रकार की केमिकल प्रोसेसिंग नहीं होती है। That means कि ज़ीरोरेडियोग्राफी थोड़ा सा अलग है किससे, आपका कन्वेंशनल रेडियोग्राफी से। बात दूसरी की जाए, अगर अपन यहाँ पे करेंगे इफेक्ट की, तो फोटोग्राफिक इफेक्ट भी आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। इसके अलावा नो, अगर अपन एक्सरे ट्यूब मशीन्स वगैरह की बात करें तो वो तो सेम होंगी, बट जो प्रोसेसिंग होगी वो अलग होगी। प्रोसेसिंग अलग क्यों होगी? Because यहाँ पे हम मेथड अलग काम में लेंगे, यहाँ पे अपना मटेरियल दूसरा है, मटेरियल अपन अलग काम में ले रहे हैं, इस वजह से ये चीज़ें हो रही हैं। तो जैसा कि ज़ीरोरेडियोग्राफी की बात की जाए, ज़ीरोरेडियोग्राफी के अंदर हम कोई भी केमिकल प्रोसेसिंग नहीं करते हैं, प्लास्टिक पेपर पे इमेज लेते हैं। अब ये प्रोसेस होगी कैसे, या फिर इसके अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स अपन काम में लेंगे, तो यहाँ पे अपने that means ज़ीरोरेडियोग्राफी में क्या होता है, जैसा कि अपने फोटोग्राफिक इफेक्ट या फिर नॉर्मल जो कन्वेंशनल रेडियोग्राफी होती है वहाँ पे अपनी होती है जीरो रेडियो, वो sorry photographic plate, that means photographic film होती है वहाँ पे, ठीक है, और आपकी फोटोग्राफिक कैसेट होती है, ठीक है, जिसको आप एक्सरे कैसेट बोलते हो, एक्सरे फिल्म बोलते हो। उसी प्रकार से ज़ीरोरेडियोग्राफी के अंदर आपकी क्या होंगी, ज़ीरोरेडियोग्राफिक कैसेट होगी, ज़ीरो रेडियोग्राफिक प्लेट होगी। ये इसके कंपोनेंट्स हैं मेनली। इसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पे अब इसके इंट्रोडक्शन की। तो इंट्रोडक्शन में है अपना xeroradiography is a special technique which does not require wet processing like conventional X-ray films and the radiographs were recorded on a paper rather than a film. जैसा कि मैंने आपको बताया कि कन्वेंशनल रेडियोग्राफी में हम एक्सरे फिल्म के ऊपर इमेज रिकॉर्ड करते हैं, बट ज़ीरो रेडियोग्राफी में ऐसा नहीं होता है। ज़ीरो रेडियोग्राफी एक स्पेशल टेक्निक है जिसके अंदर क्या किया जाता है, which does not require wet processing. That means यहाँ पे केमिकल की प्रोसेसिंग की रिक्वायर नहीं होती। सारा काम आपका कैसा होता है, ड्राई होता है, सूखा होता है, वेट गीला काम यहाँ पे कोई भी नहीं होता है। Like conventional x ray film, जिस तरीके से एक्सरे फिल्म में जो अपनी कन्वेंशनल रेडियोग्राफी होती है वहाँ पे अपन जैसा करते हैं वैसा यहाँ पे नहीं होता है। And the radiographs were record on a paper rather than a film. Conventional में हम फिल्म पे रिकॉर्ड करते हैं और यहाँ पे अपन that means एक पेपर पे रिकॉर्ड करते हैं, प्लास्टिक पेपर पे। Xeroradiography is a dry photostatic process. That means xeroradiography एक ड्राई प्रोसेस है। फोटोस्टेटिक की अगर अपन यहाँ पे बात करें, फोटोस्टेटिक वर्ड that means ये चार्ज से रिलेटेड है, ठीक है। यहाँ पे अपना क्या होता है कि प्रोसेस क्या होती है, अपन जो अपनी रेडियो सॉरी ज़ीरो रेडियोग्राफिक जो प्लेट होती है उसको अपन एक बार चार्ज करते हैं फिर डिस्चार्ज करते हैं। ये चीज़ अभी अपन आगे इमेजिंग में पढ़ेंगे। तो वो जो चार्ज और डिस्चार्ज का जो that means यहाँ पे प्रोसेस हो रही है, इसके लिए ये वर्ड यूज़ किया गया photostatic. It was beneficial in the diagnosis of breast tumour and the neck soft tissue abnormalities. अगर इसकी बात की जाए कि ज़ीरो रेडियोग्राफी आपकी बेनिफिशियल किस में होती है, इसका फ़ायदा किस में होता है, तो मेनली अगर अपन बात करें यहाँ पे सॉफ्ट टिश्यू की जो भी रेडियोग्राफी होती है वहाँ पे अपनी बेनिफिशियल ज़ीरो रेडियोग्राफी होती है। तो सॉफ्ट टिश्यू में भी अगर अपन यहाँ पे बात करें तो फॉर एग्जांपल के तौर पे लें तो अपना जो नेक का जो सॉफ्ट टिश्यू होता है उसकी इमेजिंग के लिए, और दूसरा जो अपने फीमेल्स के अंदर ब्रेस्ट होता है तो उसके, या फिर ब्रेस्ट ट्यूमर की बात की जाए तो that means soft tissue की अगर अपन कोई भी रेडियोग्राफी करना चाहते हैं तो उसके लिए अपने that means soft tissue की रेडियोग्राफी के लिए ज़ीरो रेडियोग्राफी एक अच्छा मेथड है। सबसे मेन बात है इसका इंट्रोडक्शन समझना। इंट्रोडक्शन में यही है कि ज़ीरो रेडियोग्राफी एक ऐसी टेक्निक है जिसमें हम कोई भी केमिकल प्रोसेसिंग नहीं करते हैं, पूरी ड्राई प्रोसेसिंग होती है। यहाँ पे यहाँ पे आप फिल्म की बजाय एक पेपर के ऊपर रेडियोग्राफ को रिकॉर्ड करते हो। अब करेंगे किस तरीके से या फिर इसके कंपोनेंट्स क्या-क्या हैं उनके बारे में अब अपन डिस्कस करते हैं। मोड्स ऑफ ज़ीरो रेडियोग्राफी, अब अपन बात करते हैं यहाँ पे ज़ीरो रेडियोग्राफी के मोड के बारे में, ठीक है। तो मोड की अगर बात की जाए तो दो प्रकार के मोड यहाँ पे पाए जाते हैं, एक होता है नेगेटिव मोड और दूसरा होता है पॉजिटिव मोड। अब इनकी अगर बात की जाए तो जो नेगेटिव मोड है वो किसके लिए होता है आपका, मोस्ट डेंस पार्ट के लिए, that for example bones के लिए। अगर आप किसी भी बोन वगैरह का यहाँ पे एक्सरे कर रहे हो, डायग्नोसिस कर रहे हो, तो उसके लिए अपन कौन सा मोड काम में लेते हैं? नेगेटिव मोड काम में लेते हैं। और अगर किसी सॉफ्ट टिश्यू की अपने को रेडियोग्राफी करनी है तो उसके लिए हम पॉजिटिव मोड काम में लेते हैं। अब होता है क्या इसमें देखो, negative mode was used in the extremities radiography, the images are blue and white, the white colour represent the dense area. यहाँ पे होता है क्या कि नेगेटिव जो मोड है मैंने आपको बताया डेंस पार्ट के लिए, तो मोस्टली ज़्यादातर अपन एक्सट्रीमिटीज़ that means अपने लेग्स और फीट्स की जो भी डायग्नोसिस प्रोसीजर होता है उसके लिए हम इस प्रोसीजर को काम में लेते हैं, that means इस मोड को काम में लेते हैं, नेगेटिव मोड को। और जैसा कि एक और डिफरेंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा xeroradiography और कन्वेंशनल में। कन्वेंशनल में जो आपकी फिल्म होती है वो अपन मान के चलते हैं कि black and white, that means black and white तो नहीं होती है, वाइट और ग्रे शेड्स वहाँ पे होती हैं, ठीक है। बट यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, यहाँ पे दो शेड्स जो आएंगी वो आपकी कैसी होंगी, ब्लू और वाइट शेड्स आती हैं। और जब अगर अपन नेगेटिव मोड की यहाँ पे अगर बात करते हैं तो नेगेटिव मोड के अंदर वाइट कलर क्या रिप्रेजेंट करता है, dense area, that means white colour यहाँ पे बोन्स को रिप्रेजेंट करेगा और ब्लू कलर सॉफ्ट टिश्यू को रिप्रेजेंट करेगा। जैसा कि आपका कन्वेंशनल में होता है वाइट कलर किसको रिप्रेजेंट करता है, बोन्स को, वैसा ही यहाँ पे होगा। बट जैसे ही अपन पॉजिटिव मोड की बात करेंगे, positive mode was used in mammography. Mammography आपको बताया ब्रेस्ट टिश्यू की जो भी रेडियोग्राफी होती है उसको अपन मेमोग्राफी बोलते हैं। तो मेमोग्राफी में अपन कौन सा मोड काम में लेते हैं, पॉजिटिव मोड काम में लेते हैं। The images are blue and white. यहाँ पे भी इमेज कैसी होंगी आपके, ब्लू एंड वाइट होगी, बट यहाँ पे इंटरचेंज होगा। इंटरचेंज यहाँ पे क्या होगा कि जो डेंस पार्ट है वो पहले आपका कैसा था, नेगेटिव मोड में वाइट कलर जो वो किसको शो कर रहा था, मोस्ट डेंस पार्ट को शो कर रहा था। बट यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, यहाँ पे ब्लू कलर रिप्रेजेंट करेगा मोस्ट डेंस एरिया या फिर मोस्ट डेंस पार्ट। दोनों मोड्स को एक बार दोबारा समझना। नेगेटिव मोड किसके लिए किया जाता है, एक्सट्रीमिटीज़ के लिए, that means bones के लिए, ठीक है। Positive mode soft tissue, that means breast tissue या फिर मेमोग्राफी के लिए। इमेज आपकी कैसी होती है, यहाँ पे ब्लू और वाइट होती है। नेगेटिव मोड के अंदर वाइट एरिया रिप्रेजेंट करता है मोस्ट डेंस पार्ट को, और पॉजिटिव मोड के अंदर ब्लू कलर या फिर अपन बात कर सकते हैं ब्लू एरिया रिप्रेजेंट करता है most dense area. Dense that means जिसकी डेंसिटी ज़्यादा हो, जिसका घनत्व ज़्यादा हो। फॉर एग्जांपल अपना जो सॉफ्ट टिश्यू उसकी डेंसिटी कम होती है comparison to the bone, bone की डेंसिटी ज़्यादा होती है। अब अपन बात करते हैं ज़ीरो रेडियोग्राफिक प्लेट की। प्लेट that means जिस पे आप इमेज लोगे, ठीक है। इमेज की आपने प्रिंटिंग किस पे दी, पेपर पे दी, बट पेपर पे डायरेक्ट इमेज तो आएगी नहीं, उसके लिए बीच में आपको दूसरी प्रोसेस चाहिए। तो that means वहाँ पे अपन क्या करते थे, कन्वेंशनल में एक्सरे फिल्म पे अपन ने इमेज ली, एक्सरे फिल्म को आपने प्रोसेस कराया, लेटेंट इमेज को विजिबल इमेज में कन्वर्ट कर लिया। यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, यहाँ पे आप इमेज लेते किस पे हो, xeroradiography plate पे, और फिर इसको अपन पेपर पे कन्वर्ट करते हैं, that means paper पे इमेज को लेके आते हैं, बनाते हैं। अब होता है क्या xeroradiography plate? Xeroradiography plate is made up of aluminium. The size of plate is 9.5 into fourteen inch. That means आपकी फिल्म की साइज 9.5 इंटू फोर्टीन इंच होती है, ठीक है। ज़ीरो रेडियोग्राफिक प्लेट एल्यूमिनियम की बनी होती है। अब जैसा कि अपने एक्सरे फिल्म में भी अपन ने कंस्ट्रक्शन में पढ़ा था कि वहाँ पे कुछ लेयर्स होती हैं, ठीक है, अलग-अलग उसका बेस होता है, उसकी इमल्शन लेयर होती है, सबस्ट्रेटम होता है, टॉप कोट होता है। उसी तरीके से यहाँ पे भी आपके ज़ीरो रेडियोग्राफिक प्लेट्स में कुछ लेयर होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे चार लेयर्स पाई जाती हैं। There are four layers in the plate. First layer आती है आपकी एल्यूमिनियम की layer. Aluminium layer is the base of the xeroradiographic plate. Aluminium की जो लेयर है वो सबसे नीचे पाई जाती है और इसका मेन फंक्शन क्या होता है, that means base का, ठीक है। और बेस का काम आपको मैंने बता रखा है कि अपने एक्सरे फिल्म में बेस का काम क्या होता था, जो अदर तीन लेयर्स हैं उसकी, ठीक है, उनको क्या करती थी वो सपोर्ट प्रोवाइड करती थी। तो यहाँ पे भी बेस लेयर का यही काम होगा, that means कि एल्यूमिनियम की जो लेयर है ये, ठीक है, जो कि बेस लेयर का काम कर रही है ज़ीरो रेडियोग्राफी प्लेट में, ये बेस लेयर जो अदर थ्री लेयर्स हैं उनको सपोर्ट प्रोवाइड करेगी। दूसरी लेयर की अगर बात की जाए तो दूसरी लेयर का नाम है इंटरफेस लेयर। अब इंटरफेस लेयर में क्या होता है, it is a layer between selenium and the aluminium. जैसा कि वहाँ पे दूसरी लेयर आपकी सबस्ट्रेटम की थी, किस किस के बीच में आता था सबस्ट्रेटम, इमल्शन और बेस के बीच में। उसी तरीके से यहाँ पे आपकी थर्ड लेयर पता है किसकी आती है, सेलेनियम की आती है। तो थर्ड लेयर सेलेनियम की आती है, उसके और आपकी जो फर्स्ट लेयर है एल्यूमिनियम लेयर, उन दोनों के बीच में आपकी कौन सी लेयर होती है, इंटरफेस लेयर होती है। It is the layer between selenium and the aluminium. Selenium और एल्यूमिनियम के बीच में ये लेयर पाई जाती है। It is made up of aluminium oxide. और ये किसकी बनी होती है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड की बनी होती है। और इसका काम क्या होता है, it works as an insulator to prevent the charges migration from the aluminium to the selenium. That means कि ये एज ए इंसुलेटर वर्क करती है। इंसुलेटर जो कि कंडक्शन नहीं होने देता है। तो यहाँ पे क्या होगा, अगर ये बीच में इंसुलेटर लगा होगा तो एल्यूमिनियम से कोई भी चार्ज आपका कहाँ पे नहीं जाएगा, सेलेनियम पे नहीं जाएगा। अब ये चार्ज क्यों नहीं जाना चाहिए, ये हम आगे वर्किंग में पढ़ेंगे, तब अपने को समझ में आएगा कि ये चार्ज क्यों नहीं जाना चाहिए। यहाँ पे प्रोसेसिंग चार्ज से होती है। अब आप डायग्राम के थ्रू इसकी स्ट्रक्चर समझ सकते हो। चार लेयर्स होते हैं ज़ीरो रेडियोग्राफी प्लेट में। फर्स्ट आपकी एल्यूमिनियम लेयर जो कि बेस लेयर होती है, दूसरी इंटरफेस लेयर जो कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड की बनी होती है, ठीक है। इसका काम क्या होता है, एज ए इंसुलेटर एक्ट करती है और एल्यूमिनियम लेयर से कोई भी चार्ज को सेलेनियम लेयर तक नहीं जाने देती है। तीसरी आपकी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लेयर आती है वो आती है सेलेनियम लेयर। जैसा कि आपके एक्सरे फिल्म में थी तीसरी लेयर इमल्शन लेयर, जहाँ पे इमेज बनती है, यहाँ पे भी आपकी इमेज सेलेनियम की लेयर पे ही बनेगी। और लास्ट लेयर आती है आपकी ओवरकोट, ठीक है। ओवरकोट that means ये एक प्रोटेक्टिव लेयर है जो कि जीरो रेडियोग्राफिक प्लेट की बाकी की जो तीन लेयर है उनको प्रोटेक्ट करती है। या फिर अगर अपन बात करें कि जो अपनी मोस्ट इंपॉर्टेंट लेयर है जो कि सेलेनियम की बनी हुई है, इस सेलेनियम की लेयर को ये ओवरकोट प्रोटेक्ट करता है फिजिकल इंजरी से, डस्ट से, that means हर एक चीज़ से जिससे ये ख़राब हो सकती है, ठीक है। तो ये आपका इसका कंस्ट्रक्शन हुआ। अब अपन बात करते हैं अपनी थर्ड लेयर के, सेलेनियम की लेयर की, जो कि अपनी मोस्ट इंपॉर्टेंट लेयर है। तो इसकी अगर बात की जाए तो ये अमोर्फस सेलेनियम की बनी होती है। अब दो प्रकार के सॉलिड्स होते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। एक होते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड और एक होता है अमोर्फस सॉलिड, ठीक है। अब इनके बारे में डिटेल में मैं यहाँ पे आपको नहीं बताऊँगा, आप नॉर्मल फिजिक्स के अंदर ये चीज़ें पढ़ी हुई हैं। दो प्रकार के सॉलिड्स होते हैं, एक होता है आपका क्रिस्टलाइन सॉलिड और दूसरा होता है अमोर्फस सॉलिड। तो जो सेलेनियम लेयर होती है वो किसकी बनी होती है? अमोर्फस सेलेनियम की बनी होती है, ना कि क्रिस्टलाइन की। A crystalline form of the selenium is not used in the xeroradiography, that means xeroradiography में क्रिस्टलाइन सेलेनियम कभी भी काम में नहीं लिया जाता है। Only the amorphous form of the selenium is used as the photo conductor in the xeroradiography. Xeroradiography में केवल और केवल हम अमोर्फस सॉलिड काम में लेते हैं, that means selenium का अमोर्फस फॉर्म वहाँ पे काम में लेते हैं। और ये किस तरीके से एक्ट करता है? फोटो कंडक्टर, that means एक प्रकार से कंडक्टर होता है, फोटो that means photons का कंडक्शन यहाँ पे हो सकता है, इसलिए इसको अपन बोलते हैं कि एज ए फोटो कंडक्टर यहाँ पे काम करता है। इसके बाद में अपनी जो फोर्थ लेयर आती है वो आती है ओवरकोट की। The protective coat made from cellulose acetate, that means कि जो आपकी फोर्थ लेयर है जिसको अपन यहाँ पे ओवरकोट बोल रहे हैं, that means जो प्रोटेक्टिव लेयर है जो कि बाकी के तीन लेयर्स को प्रोटेक्ट करेगी, वो आपकी सेलुलोज एसीटेट की बनी होती है। And it protects the other layers of the xeroradiography plate. That means कि इसका मेन फंक्शन क्या होता है कि जितनी भी बाकी की जो जीरो रेडियोग्राफी की प्लेट है उनको प्रोटेक्ट करना। Note, the xeroradiography plate is placed inside the light tight flexible plastic container which is called the xeroradiographic cassette. जिस तरीके से हम एक्सरे फिल्म को एक्सरे कैसेट में रखते हैं किससे, लाइट से बचाने के लिए, उसी तरीके से जीरो रेडियोग्राफिक प्लेट को भी लाइट से बचाने के लिए हम उसको किसमें रखते हैं, जीरो रेडियोग्राफिक कैसेट में। बट जीरो रेडियोग्राफिक कैसेट और अपनी एक्सरे कैसेट में एक डिफरेंस है, दोनों लाइट टाइट है, ये तो इसका क्या हुआ, सिमिलरिटीज हुई, उसमें भी लाइट एंटर नहीं कर सकती और इसमें भी नहीं कर सकती। बट यहाँ पे जैसा कि आपने एक्सरे कैसेट में पढ़ा है कि एक्सरे कैसेट आपकी रिजिड होती है, that means hard होती है, बट ऐसा जीरो रेडियोग्राफी की कैसेट में नहीं होता। जीरो रेडियोग्राफी की कैसेट फ्लेक्सिबल होती है, प्लास्टिक की बनी होती है, फ्लेक्सिबल होती है, that means ये मुड़ सकती है, इसको अपन बेंड कर सकते हैं, ठीक है। ये डिफरेंस होता है xeroradiography की कैसेट में और नॉर्मल जो अपनी एक्सरे की कैसेट आती है उसमें। तो that means अपन ने बात की xeroradiography प्लेट की चार लेयर अपनी आई यहाँ पे, first aluminium, second interface, third selenium और फोर्थ ओवरकोट। एल्यूमिनियम बेस होता है यहाँ पे और जो बीच में इंटरफेस है वो इंसुलेटर की तरह एक्ट करता है, सेलेनियम मोस्ट इंपॉर्टेंट लेयर और ओवरकोट प्रोटेक्टिव लेयर। अब अपन बात करते हैं इसकी इमेजिंग की। इमेजिंग के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया था फोटो स्टैटिक इफेक्ट यहाँ पे लगता है, that means charging और डिस्चार्जिंग। यहाँ पे जो आपकी मेन जो लेयर है, इंपॉर्टेंट लेयर कौन सी थी, सेलेनियम की। सेलेनियम की लेयर चार्ज होती है, डिस्चार्ज होती है और इसी के प्रोसेस के थ्रू हमें यहाँ पे इमेज मिलती है। तो that means हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं xeroradiography प्लेट चार्जिंग, किस तरीके से xeroradiography की प्लेट चार्ज होती है, that means, या फिर अपन बात कर सकते हैं ज़ीरो रेडियोग्राफिक प्लेट की इमेजिंग की, कि यहाँ पे इमेजिंग किस तरीके से होगी। तो सबसे फर्स्ट स्टेप अपन बात करते हैं, the first step is charging the selenium semiconductor from the uniform positive charge. The scroton is a device that is used to charge the selenium plate. This device produce a charge on the surface of the selenium plate on the principle of corona discharge. जैसे कि यहाँ पे बताया गया कि फर्स्ट स्टेप अपनी इमेजिंग की क्या होगी। सबसे पहले हमको यहाँ पे क्या करना होगा कि जो आपकी सेलेनियम की लेयर है उसको चार्ज करना होगा, that means उस पर चार्ज लाना होगा। और वो अपन कैसे लाएंगे, यहाँ पे एक डिवाइस होती है, इसका नाम होता है स्क्रोटन। और स्क्रोटन डिवाइस अपन काम में लेके क्या करते हैं कि जो सेलेनियम की जो प्लेट है या फिर जो आपकी ज़ीरो रेडियोग्राफिक प्लेट की जो सेलेनियम की जो लेयर है उसको हम चार्ज करते हैं सबसे पहले। This device produce a charge on the surface of the selenium. जो ये डिवाइस है स्क्रोटम, ये क्या करती है कि जो आपकी सेलेनियम की जो प्लेट है उसके ऊपर चार्ज प्रोड्यूस करती है on the principle of corona discharge. किसके प्रिंसिपल पे? कोरोना डिस्चार्ज के प्रिंसिपल पे। जैसा कि अभी जो कोरोना चल रहा है उस कोरोना की बात अपन यहाँ पे नहीं कर रहे हैं। कोरोना डिस्चार्ज एक अलग इफेक्ट होता है जिसमें अपन क्या करते हैं, गैस की सहायता से किसी भी वाटर पे या फिर किसी भी फ्लूइड के ऊपर क्या कर सकते हैं, चार्ज प्रोड्यूस करते हैं। तो वो जो इफेक्ट होता है उस इफेक्ट को बताया बोला जाता है कोरोना डिस्चार्ज इफेक्ट, ठीक है। तो that means उसी प्रिंसिपल के बेस पे यहाँ पे क्या किया जाता है, स्क्रोटन एक डिवाइस होती है, वो डिवाइस सबसे पहले सेलेनियम के सेमीकंडक्टर के लेयर को चार्ज करती है। चार्ज करने के बाद में अपने को क्या करना होगा कि हम इस प्लेट को किस में रखेंगे, अब एक लाइट टाइट बॉक्स में रखेंगे, that means xeroradiography की कैसेट के अंदर रख देंगे, ठीक है। आफ्टर चार्जिंग the plate, जैसे हमने प्लेट को चार्ज की, it must be enclosed in light tight xeroradiographic test cassette. इसको हम light tight xeroradiographic cassette में रखेंगे। इसकी नॉर्मल इमेजिंग आप समझना, सबसे पहले अपन सेलेनियम की लेयर को चार्ज करेंगे। चार्ज करने के बाद में प्लेट को हमने कैसेट के अंदर रख दी। अब अपन इसको एक्सपोजर के पास लेके जाएंगे।
That means कि अब हम इसको एक्सरेज रेडिएशंस के पास में लेके जाएंगे। That means positioning करेंगे पेशेंट की, जहाँ पे अपने को कैसेट लगानी है वहाँ पे लगाएंगे और फिर ये एक्सरे से एक्सपोज होगी। एक्सपोज होने से यहाँ पे क्या होगा उसके बारे में समझना। सबसे पहले पूरी प्लेट पे क्या था, आपकी सेलेनियम के प्लेट पे चार्ज था। Then अब जैसे ही वो एक्सपोज होगी तो वहाँ से डिस्चार्ज हो जाएगी। That means जहाँ जहाँ पे उसके पास रेडिएशन गिरेंगी वहाँ वहाँ से डिस्चार्ज हो जाएगी। इस तरीके से आपकी जो सेलेनियम की प्लेट होगी वो आधी चार्ज बची और आधी डिस्चार्ज बची। जिस तरीके से सेम आपकी एक्सरे फिल्म में क्या होता था कि आधे ए जी बी आर के क्रिस्टल आयोनाइज हो जाते थे और आधे नहीं होते थे, तो इसी से वहाँ पे लेटेंट इमेज बनी थी। यहाँ पे भी सेम है, आधा आपका क्या होगा वहाँ पे चार्ज है और आधा नहीं है, तो इसी कंडीशन से that means इसी प्रोसेस के थ्रू वहाँ पे क्या बनती है, लेटेंट इमेज बनती है। Whenever the selenium plate is exposed to light or X-ray, the positive charge plate will be discharged. That means कि जो सेलेनियम की जो प्लेट थी जिसको आपने चार्ज किया था, चार्ज करने के बाद में उसको आपने कैसेट के अंदर डाला, अब आप उसको जैसे एक्सपोजर के पास लेके गए तो जैसे वो लाइट या फिर एक्सरे से एक्सपोज होती है तो जो पॉजिटिव चार्ज था वो क्या हो जाता है, डिस्चार्ज हो जाता है। अब ऑब्वियसली बात है ह्यूमन बॉडी ऑर्गन के अंदर अपने दो पार्ट है, एक हाई डेंस और एक soft, sorry, low density. That means soft tissue और बोन। बोन क्या करेंगे, रेडिएशन को रोक लेंगे, तो that means जहाँ जहाँ पे बोन होगी वहाँ पे आपका चार्ज एज it is रहेगा, बट सॉफ्ट टिश्यू आपकी रेडिएशन पेनिट्रेट होके प्लेट पे गिरेंगे, वहाँ पे जो पॉजिटिव चार्ज था वो डिस्चार्ज हो गया और इसी तरीके से आपकी प्लेट पे एक इमेज बन जाएगी। The amount of discharge of a positive charge is proportional to the intensity of X-rays. कितनी प्लेट डिस्चार्ज होती है ये आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा इंटेंसिटी ऑफ the X-rays. जितनी ज़्यादा एक्सरेज होंगी और जितनी ज़्यादा इंटेंसिटी होगी एक्सरेज की उतनी ज़्यादा प्लेट क्या हो जाएगी, चार्ज से डिस्चार्ज हो जाएगी। The remaining charge pattern on the plate surface is called an latent image. अब क्या हुआ कि जो आपकी प्लेट थी उस पर जो चार्ज था वो डिस्चार्ज हो चुका है, बट कई जगह पे अभी भी चार्ज बचा है। कौन सी जगह पे, जहाँ पे आपका बोनी पार्ट था, हाई डेंसिटी पार्ट था, because वहाँ पे रेडिएशंस नहीं पहुँच पाई, तो वहाँ पे वो अभी भी चार्ज है। तो that means अब वहाँ पे क्या बन चुकी है, लेटेंट इमेज बन चुकी है। Then the exposed plate is placed in a dark box where the aerosol of charged particle spread on the xeroradiographic plate. These charged particles have dark blue colour. अब अपन ने क्या किया कि जो एक्सपोज्ड प्लेट थी जहां पे आधा चार्ज है और आधा डिस्चार्ज है, उसको आपने क्या किया, एक डार्क बॉक्स में रख लिया। अब अपन उसको प्रोसेसिंग के लिए लेके जाएंगे। प्रोसेसिंग के लिए जैसा कि अपने कन्वेंशनल में केमिकल से करते थे, यहाँ पे केमिकल नहीं होगा। यहाँ पे अपने को क्या करना पड़ेगा कि अपन एरोसोल, चार्ज्ड पार्टिकल का एरोसोल का वहाँ पे स्प्रे करेंगे। स्प्रे करने से क्या होगा कि these charged particles have dark blue colour, और ये कैसा कलर देंगे आपको, डार्क ब्लू कलर देंगे। भाई ऑब्वियस सी बात है, आपकी प्लेट है, प्लेट पे दो जगह, एक जहाँ पे डिस्चार्ज, डिस्चार्ज है वहाँ पे कोई भी रिएक्शन नहीं होगी, ठीक है। That means जहाँ पे डिस्चार्ज है वहाँ पे कोई रिएक्शन नहीं होगी, बट जहाँ पे चार्ज है वहाँ पे जैसे आप एरोसोल डालते हो तो वहाँ पे रिएक्शन होगी। रिएक्शन होने के बाद में वहाँ पे क्या होगा कि आपके जो that means पहले से पॉजिटिव चार्ज था वहाँ पे अब कौन सा एरोसोल डालने से ब्लू कलर आ जाएगा, dark blue colour. The powder aerosol attract by the charge pattern and the image is form. That means जैसे आप पाउडर डालते हो उससे उसके थ्रू वहाँ पे क्या बनेगी, आपकी इमेज बनेगी। The powder picture on the surface of the plate is then transfer to the special plastic paper. अब ये इमेज कहाँ पे बनी आपकी, अभी प्लास्टिक, सॉरी जीरो जो रेडियोग्राफिक प्लेट है उसी प्लेट पे ही है, सेलेनियम के प्लेट पे ही अभी तक है। अब आपको इसको क्या करना है, एक पेपर पे ट्रांसफर करना है, ठीक है, ताकि आप उस सेलेनियम जो सेलेनियम की प्लेट है उसको दोबारा से काम में ले सको। तो अब करने के लिए क्या करना, the powder picture on the surface of the plate is then transfer to the special plastic paper. एक स्पेशल प्रकार का प्लास्टिक पेपर आता है जिसके ऊपर हम इस इमेज को अब ट्रांसफर करेंगे। कैसे करेंगे, the plastic paper has a layer of plastic, it is placed over the plate. Plastic जो पेपर होगा उस पर एक प्लास्टिक की लेयर होगी, ठीक है, उसको अपन ने क्या करेंगे, प्लेट के ऊपर रख देंगे। ऊपर करने के रखने के बाद में क्या करना पड़ेगा, by creating pressure on the plate the particles are embedded in the plastic. अब क्या रखेंगे, उस पर वेट रखा जाएगा, ठीक है। आपकी प्लेट थी, प्लेट के ऊपर पाउडर पिक्चर बन चुकी थी, पाउडर पिक्चर के ऊपर आपने क्या किया, प्लास्टिक पेपर रखा और अब उसके ऊपर आपने क्या किया, वेट रख दिया। वेट रखने से क्या होगा कि वो जो पाउडर के पार्टिकल्स थे वो प्लास्टिक पेपर के अंदर जाएंगे, अंदर जाने से वो सारी की सारी इमेज आपकी किस पे आ जाएगी, प्लास्टिक पेपर पे आ जाएगी। Then by heating the paper the particles bonded to the plastic and gives the visual permanent. अब जैसे आप थोड़ी सी हीट दोगे उसको तो वो सारे के सारे जो पार्टिकल्स थे वो अंदर अच्छे से जाएंगे प्लास्टिक पेपर के और फिर आपको एक विजुअल इमेज वहाँ पे मिलेगी। इसके लिए करते क्या है मैं आपको बताता हूँ कि एक बॉक्स टाइप स्ट्रक्चर होती है, बॉक्स टाइप स्ट्रक्चर के अंदर नीचे हीटिंग की जाती है उसकी, ठीक है। हीटिंग करने के बाद में क्या किया जाता है कि जो सेलेनियम की प्लेट है, प्लेट के ऊपर पाउडर पिक्चर है, उसके ऊपर आपने क्या रख दिया, आपका पेपर रख दिया और पेपर के ऊपर आपने वेट रख दिया। तो दोनों चीज़ें साथ में हो रही है, प्रेशर भी हो रहा है, हीटिंग भी हो रही है। इससे क्या होता है कि जो भी पार्टिकल्स है पाउडर पिक्चर के वो सारे के सारे परमानेंटली प्लास्टिक पेपर में फिक्स हो जाते हैं और आपको एक visual, that means visible permanent image मिल जाती है। तो ये पूरी प्रोसेस है आपकी xeroradiography की, किस तरीके से आप वेट केमिकल्स काम में ना लेके ड्राई प्रोसेसिंग के थ्रू आप सेलेनियम की प्लेट पर इमेज लेते हो और फिर प्लेट पे लेने के बाद में उस इमेज को आप पेपर में कन्वर्ट कर लेते हो। That means एक पेपर पे आपको एक्सरे इमेज मिलती है यहाँ पे। एडवांटेज ऑफ xeroradiography, अब अपन एडवांटेज की बात करते हैं। It enhances the visualization of the border between the different densities that is called edge effect. That means यहाँ पे क्या होता है कि जो अलग-अलग प्रकार की डेंसिटी है, फर्स्ट एग्जांपल आपका सॉफ्ट टिश्यू भी है और बोन भी है वहाँ पे, तो इन दोनों की डेंसिटी के बीच में डिफरेंस होगा, वहाँ पे एक बॉर्डर मिलेगा, वो बॉर्डर आपको बहुत क्लियर मिलता है यहाँ पे। That means इस बॉर्डर इफेक्ट वाले को हम इफेक्ट को बोलते हैं एज इफेक्ट। एज यानी किनारा, किनारे आपको क्लियरली विजिबल होंगे। ये आपका xeroradiography का एक एडवांटेज होता है।
तो that means आपका ज़ीरो रेडियोग्राफी प्रोसीजर कंप्लीट होता है। एक बार दोबारा से इसको समझ लो कि ज़ीरो रेडियोग्राफी एक ड्राई प्रोसेसिंग ऐसी टेक्निक है जिसके अंदर हम कन्वेंशनल रेडियोग्राफी की तरह कोई भी वेट केमिकल्स काम में नहीं लेते हैं। यहाँ पे पेपर के ऊपर इमेज ली जाती है। अब इसके लिए अपने कंपोनेंट्स होते हैं ज़ीरो रेडियोग्राफी प्लेट और ज़ीरो रेडियोग्राफी कैसेट। प्लेट के अंदर चार लेयर होती है, एल्यूमिनियम, इंटरफेस, सेलेनियम और overcoat. Aluminium base, interface, aluminium oxide insulator का काम करती है। उसके बाद में आपकी आती है सेलेनियम की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लेयर होती है, जिसको अपन पहले चार्ज करते हैं, फिर डिस्चार्ज होने पर वहाँ पे इमेज बनती है। लास्ट आती है ओवरकोट जो कि सेलुलोज एसिटेट की बनी होती है, जिसका काम होता है प्रोटेक्ट करने का। उसके बाद में बात करते हैं अपन radiographic cassette, sorry xero radiographic cassette की। तो ज़ीरो रेडियोग्राफिक कैसेट क्या होती है, अपनी फ्लेक्सिबल होती है, लाइट टाइट होती है। अब आपने क्या किया प्रोसेसिंग में, सबसे पहले आप क्या करते हो, इस प्लेट को चार्ज करते हो, किसके थ्रू, कोरोना डिस्चार्ज इफेक्ट के थ्रू, ठीक है। फिर उसके बाद में जैसे आप उसने चार्ज किया, चार्ज करने के बाद में आप उस प्लेट को कैसेट के अंदर रखोगे, कैसेट को आप एक्सपोज के लिए लेके जाओगे, रेडिएशन से एक्सपोज किया। एक्सपोज करने से क्या होगा कि जो सेलेनियम की प्लेट जो चार्ज थी, अब वहाँ जहाँ जहाँ पे रेडिएशन गिरेगी वो वहाँ वहाँ से डिस्चार्ज हो जाएगी। That means वहाँ पे एक लेटेंट इमेज बन गई। अब इस लेटेंट इमेज को आपको विजिबल इमेज में कन्वर्ट करना है। विजिबल इमेज में कन्वर्ट करने के लिए आप इस पर क्या करते हो, एरोसोल का पाउडर का स्प्रे करते हो। स्प्रे करने से क्या होगा, जहाँ जहाँ पे वहाँ पे चार्ज था वहाँ वहाँ पे आपका डार्क ब्लू कलर आ जाएगा। That means अब आपको विजिबल परमानेंट इमेज मिल जाएगी। ये पूरी आपकी ज़ीरो रेडियोग्राफी की प्रोसेसिंग है। Thank you.